नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और मैं आपका स्वागत करता हूं अपनी एक और इंपॉर्टेंट वीडियो में जो कि वेदर फोरकास्ट से रिलेट करती है। वेदर Forecasting होती क्या है? देखिए, पहली बात तो इस पूरे के पूरे टॉपिक को, इस पूरे की पूरी पीपीटी को मैं आपको दो भागों में बताऊंगा। पहले भाग में हम लोग बात करेंगे वेदर Forecasting होती क्या है, ये वेदर Forecasting agricultural production में क्यों इंपॉर्टेंट है, और सबसे जरूरी चीज, इंडिया में कौन-कौन सी वेदर Forecasting Agencies हैं। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट रोल, मतलब जो सबसे प्रीमियर एजेंसी है जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के अंदर काम करती है, वो है आपकी इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, IMD। तो ये जो चार चीजें हैं, weather forecasting, importance of weather in agriculture production, weather forecasting agencies और इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इसको मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स आपको यहां जानने को मिलेंगे। और इसके जस्ट बाद आपको एक वीडियो मिलेगी जो कि डील करती है rapid Indian weather satellite data, फिर नेशनल मानसून मिशन ये क्या होता है, कैसे ये नेशनल मानसून मिशन ने एक्यूरेट फोरकास्ट करके फार्मर्स की मदद की है। रिसेंटली तीन दिन पहले अभी से national council of applied economic research ने एक सर्वे रिपोर्ट निकाली है जिसमें यह बताया गया कि नेशनल मानसून मिशन के अंदर जो भी पैसे खर्च किए गए हैं उसने कैसे फार्मर्स की और फिशरमैन्स की लाइफ को इंप्रूव किया है। और फाइनली कंक्लूजन, इन दो वीडियोस में दोस्तों वेदर फोरकास्ट किस लिए जरूरी है, होता क्या है, किस किस तरीके से इंडिया के द्वारा किया जाता है, इंडिया यूएस के मॉडल्स को किस तरीके से सिमुलेट कर रहा है और कैसे हजारों करोड़ का फायदा कराया जा सकता है फार्मर्स को, इन सब चीजों को हम लोग इस वीडियो में और इसके बाद वाली वीडियो में देखेंगे। जल्दी ही वीडियो आपको बैक टू बैक मिल जाएगी। सो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। ये जो भी वीडियोस है दोस्तों, ये इश्यूज इन न्यूज और environment and ecology दोनों Playlist में आपको मिल जाएंगी, तो आप मेरे चैनल की Playlist सेक्शन में जाके देख सकते हैं। मुझे हेल्प करने के लिए आप ज्वाइन बटन दबा के चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं, वहां पे आपको कुछ एक्स्ट्रा वीडियोस मिलेंगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपके सारे जेन्युइन डाउट्स के जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। यहाँ पे एक मॉडल यूपीएससी मेंस का क्वेश्चन भी आपके लिए मैंने जोड़ा है। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में जो agriculture produce and issues related to and issues and related constraints, e technology in the aid of farmers, इस हेड के अंदर ये पूरी की पूरी वेदर Forecasting आपको मदद करेगी। क्वेश्चन क्या है आप देख सकते हैं, weather forecasting plays an important role in agricultural sector. ये agriculture स्पेलिंग गलत होगी, sorry for that. Discuss the statement, include the agencies involved in weather forecasting in India and how weather forecasting has made a difference in farming sector. ये बड़ा जनरलाइज तरीके का क्वेश्चन हो गया, बट नो डाउट आप इस क्वेश्चन से अंदाजा लगा सकते हैं इस पीपीटी की जो इंफॉर्मेशन है वो आपको डाइवर्स जगहों में काम आएगी, चाहे वो जीएस पेपर थ्री हो, चाहे वो ऐसे हो, और चाहे आपके प्रीलिम्स के एमसीक्यू हो।
तो सबसे पहले बात करते हैं what is actually weather forecasting. So weather forecasting is the application of current technology and science to predict the state of the atmosphere for a future time in given location. मतलब कि अभी के समय पे हमारे पास जो भी टेक्नोलॉजी है, चाहे वो किसी इंस्ट्रूमेंट के थ्रू वेदर को फोरकास्ट करने वाली बात हो, चाहे समय समय पे वेदर को मेजर करके ऑब्जर्वेशंस लेके फ्यूचर में प्रेडिक्ट करने वाली बात हो। देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, आज की डेट में जो साइंटिफिक और वेदर इंस्ट्रूमेंट्स और डिवाइसेस और टूल्स और इक्विपमेंट्स अवेलेबल हैं साइंटिफिक कम्युनिटी के पास, वो आज से 10 साल पहले या 20 साल पहले या 50 साल पहले अवेलेबल नहीं थे। और कहीं ना कहीं वेदर से रिलेटेड जो रिसर्च चल रही है, वेदर से रिलेटेड जो एनालिसिस चल रही है, वो आज की नहीं है, वो बहुत सालों से चल रही है, पिछले 100, 150, 200, 300 सालों से चल रही है। तो weather forecasting is a phenomena in the making. आज की डेट में हमारे पास जो इक्विपमेंट्स हैं, हो सकता है आगे आने वाले 5 सालों में, 10 सालों में और ज्यादा एफिशिएंट इक्विपमेंट्स हो। तो कंटिन्यूअसली वेदर फोरकास्टिंग की जो साइंस है वो इवॉल्व हो रही है। अभी के लिए वेदर फोरकास्टिंग दो तरीकों से की जाती है। एक तो होता ही है कि एज मच एज डाटा, जितना ज्यादा डाटा हो सके आप कलेक्ट करो। इस डाटा में टेम्परेचर क्या है एक जगह का, ह्यूमिडिटी क्या है, विंड क्या है, इससे रिलेटेड आप कुछ ऑब्जर्वेशंस लोगे और उन ऑब्जर्वेशन से आगे आने वाले समय के वेदर पैटर्न्स को आप एसेस करोगे। इसमें जो एटमॉस्फेरिक प्रोसेसेस हो रहे हैं एक गिवन टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और विंड में, उसको भी आप एसेस करोगे। मीटरोलॉजी में इसकी प्रॉपर पढ़ाई होती है और कहीं ना कहीं कुछ न्यूमेरिकल मॉडल्स भी डेवलप किए जाते हैं। देखिए दो तरीके से वेदर फोरकास्टिंग होती है। एक तरीके से तो होती क्या है कि आपने पिछले 30 से 40 साल का डाटा पकड़ा और अच्छा एक और बात, वेदर फोरकास्टिंग को समझना है तो मैंने एक वीडियो बना रखी है difference between climate and weather. तो क्लाइमेट एंड वेदर मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको वो वीडियो मिल जाएगी। आप उस वीडियो को देख लीजिए जाके, आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे क्लाइमेट और वेदर के रिस्पेक्ट में। इस क्लाइमेट और वेदर से रिलेटेड मैंने दो वीडियोस बना रखी है। एक वीडियो तो मैंने बनाई है difference between climate and weather with examples लगभग 6 महीने पहले, और एक वीडियो मैंने बनाई देखिए क्लास 9th की जो ज्योग्राफी की किताब है उसका चैप्टर 4 में जो मैंने पार्ट 1 बताया है, जहां पे climate, weather, precipitation and monsoon बता रखा है, वो मिल जाएगी। तो आप क्लाइमेट मेरे नाम के साथ सर्च मार दीजिए, चाहे वेदर मेरे नाम के साथ सर्च मार दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा, आप देख लीजिए जाके। ठीक है, वापस आ जाते हैं वेदर फोरकास्टिंग पे। देखिए अगर बात की जाए वेदर की फोरकास्टिंग की, ये आसान नहीं है। A very chaotic nature of atmosphere, एकदम से चीजें बदलती हैं। आपने कभी-कभी देखा होगा, आप घर में बैठे हो, बिल्कुल तड़की धूप निकली और एकदम से बादल आया और पानी में रस गया। तो भैया एटमॉस्फेयर में जो वेदर का फोरकास्ट है ना, दिस इज नॉट इजी. और वेदर का फोरकास्ट हो सकता है, सॉरी क्लाइमेट का फोरकास्ट हो सकता है, वेदर का फोरकास्ट हो नहीं सकता। वेदर का फोरकास्ट करने के लिए आपको बहुत सी चीजों पे ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा और बहुत डिटेल्ड ऑब्जर्वेशन, और कितना भी ऑब्जर्वेशन कर लो कुछ ना कुछ एनॉमलीज आपको मिल जाएंगी। ऑब्जर्वेशन आप किस चीज की करते हो, तो भैया एटमॉस्फेरिक पर प्रेशर क्या है सरफेस पे उसका, टेम्परेचर क्या है, विंड स्पीड क्या है, विंड डायरेक्शन क्या है, ह्यूमिडिटी, प्रेसिपिटेशन, इन सब का ऑब्जर्वेशन किया जाता है।
वेदर फोरकास्टिंग में डाटा एसिमिलेशन को इस्तेमाल किया जाता है। तो अलग-अलग जगहों पे जो भी आपने टूल्स को डिप्लॉय कर रखा है, जो भी इंस्ट्रूमेंट्स को आपने डिप्लॉय कर रखा है, उससे आप डाटा कलेक्ट करोगे, अपनी सैटेलाइट से आप डाटा कलेक्ट करोगे, भी सैटेलाइट टूल्स, इन सब के बारे में मैं आगे बात करूंगा। इन सारे डाटा को आप एसिमिलेट करोगे और उस एसिमिलेशन के आधार पे आप ऑब्जर्वेशन करने की कोशिश करोगे। और ये ऑब्जर्वेशन हमेशा ह्यूमन माइंड से नहीं होता है, ये ऑब्जर्वेशन मशीनों से होता है। इसीलिए एक न्यूमेरिकल मॉडल प्रिपेयर किया जाता है। अब आप बोलोगे क्या इंडिया के पास ऐसा रिसर्च एंड टेक्नोलॉजी है कि हम लोग इस प्रकार के न्यूमेरिकल मॉडल्स और मशीनों को डेवलप कर सके? तो अनफॉर्चुनेटली नहीं है। हमारा indianmeteorologicaldepartment और कुछ और जो टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट्स हैं इंडिया, वो उसमें रिसर्च कर रहे हैं, जैसे कि IIT Delhi, IIT Bombay, Indian Institute of Science Bombay, Indian Institute of Science Bangalore, ये सब लगातार environment के फील्ड में अपनी रिसर्च इन्होंने जारी कर रखी है। बट कहीं ना कहीं न्यूमेरिकल मॉडल को कैलकुलेट करने की जो टेक्नोलॉजी है उसमें बहुत हाई लेवल की एनालिटिकल प्लानिंग चलती है, इसलिए सुपर कंप्यूटर्स को डिप्लॉय किया जाता है। अब फॉर्चुनेटली हमने अपने देश में सुपर कंप्यूटर्स बना रखे हैं। अब आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए इंडिया के पास जो सुपर कंप्यूटर्स है उनका नाम क्या है। बट कहीं ना कहीं इस टेक्नोलॉजी को हमने यूएसए से मांगा है। हालांकि यूएसए की टेक्नोलॉजी में भी हम लोगों ने चेंजेस किए हैं, क्योंकि यूएसए का जो वेदर पैटर्न है और हमारे इंडिया का जो वेदर पैटर्न है वो अलग है। तो यूएसए के वेदर पैटर्न को स्टडी करने के लिए वहां पे जो इक्विपमेंट्स उनके पास है और इंडिया के पास जो इक्विपमेंट्स हैं वो बिल्कुल सेम नहीं है, उनमें फर्क है। ठीक है, तो यहां पे हमने ये समझा कि जो न्यूमेरिकल वेदर प्रेडिक्शंस होते हैं ये कंप्यूटर सिमुलेशन होते हैं, यानी कि किसी एक जगह के एटमॉस्फेयर में टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, रेनफॉल, इन सब के डाटा, मॉइस्चर को आपने उठाया, एक सिस्टम में फीड कर दिया और वो सिस्टम फ्लूइड डायनेमिक्स के आधार पे, फिजिक्स के आधार पे आगे आने वाले समय में क्या वेदर होने वाला है इसको प्रिडिक्ट करके बताएगा। और इस प्रिडिक्शन में जैसा कि मैंने आपको बताया सुपर कंप्यूटर्स का इन्वॉल्वमेंट होता है। सुपर कंप्यूटर्स में ही इतनी एनालिटिकल पावर होती है कि वो इतनी ट्रिकी चीज को ढूंढ सके। अब बात करते हैं कि वेदर प्रोडक्शन का इंपॉर्टेंस क्या है agriculturalproduction में। agriculture वेदर के साथ जुड़ा हुआ है। क्लाइमेट लॉन्ग टर्म में आप मेजर करते हो, 30 साल के लगभग का टाइम आप क्लाइमेट मेजर करते हो। तो ओवरऑल हमको इस क्लाइमेट पैटर्न से यह पता है कि भैया मई अप्रैल से लेके जो जून जुलाई वाला टाइम होता है इंडिया में गर्मी पड़ती है, तो ये क्लाइमेट है। लेकिन इस क्लाइमेट के अंदर इन गर्मियों के दौरान कौन से दिन एकदम से पानी बरस जाएगा ये आप कैसे जानोगे? तो वेदर प्रेडिक्शन के थ्रू जानोगे। और वेदर प्रेडिक्शन में जैसा कि मैंने बोला गलतियां हो जाती हैं, एनॉमलीज हो जाती हैं। तो जब बात की जाए वेदर की, वेदर का प्रोफाउंड इंपैक्ट है agriculture पे। हमारे वेदर पैटर्न्स पे agriculture बहुत हद तक डिपेंडेंट है। तो भैया किसी क्रॉप को कब लगाना है, उस क्रॉप में किस समय पे पेस्ट अटैक हो सकता है, कब उसको डिजीज अटैक कर सकती है, किस क्रॉप को किस समय पे वाटर की जरूरत है, फर्टिलाइजर की जरूरत है, ये सब कैसे पता चलेगा? वेदर से पता चलेगा। अब आज की डेट में एग्रोनॉमिक प्लानिंग बहुत हायर लेवल पे पहुंच चुकी है।
तो आप बात करो कि year to year weather changes होते हैं। अब आप देखो दोस्तों, अगर आपने मेरी मानसून वाली वीडियोस देखी, मैंने ज्योग्राफी में मानसूनल वीडियोस को बहुत डिटेल में समझाया, तो अगर आप मेरी ज्योग्राफी एनसीईआरटी की Playlist आपने नहीं देखी तो प्लीज देखिए जाके। अब तक मैंने क्लास टेंथ तक की ज्योग्राफी की एनसीईआरटी खत्म कर दी है, क्लास इलेवन ट्वेल्थ बाकी है, और इलेवन ट्वेल्थ जब तक मैं खत्म करूंगा ना तब तक पूरा ज्योग्राफी का सिलेबस खत्म हो जाएगा। एनसीईआरटीज को मैंने बस लाइनें नहीं पढ़ी हैं, अंदर घुस घुस के पढ़ाया है। तो इंडिया का मानसून कैसे इंडिया के ऊपर आता है ये अब तक मैं हर बार आपको बता चुका हूं ग्यारहवीं बारहवीं में, और इन कॉन्सेप्ट्स को फिर से एक्सप्लेन करूंगा। तो देखिए ईयर टू ईयर जो भी मानसूनल पैटर्न्स हैं वो बदलते हैं। 2019 में पिछले 20 साल की सबसे ज्यादा बारिश हुई, 2020 में भी बहुत ज्यादा बारिश हुई, हालांकि 2019 से कम है, 2018 में बारिश कम हुई थी। तो जो बारिश का पैटर्न है वो वेदर पैटर्न है। तो मतलब इस साल का मानसून किस हद तक इंटेंसिव होगा ये बहुत सारे और फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, और इनको वेदर स्टडीज के अंदर पढ़ा जाता है। तो मान लीजिए अगर मानसून आने में डिले हो जाता है तो पूरे के पूरे क्रॉप सीजन और साइकिल पे इफेक्ट आ जाएगा। क्योंकि देश का जो मैक्सिमम इलाका है वो रेन फेड है, वो बारिश पे डिपेंडेंट है agriculture के लिए, और अगर बारिश डिले होती है या फिर बारिश एडवांस में आती है तो एग्रीकल्चरल साइकिल को भी बदलना पड़ेगा। साथ साथ ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग के साथ साथ एक जगह में टेम्परेचर चेंजेस हो रहे हैं, और इन टेम्परेचर चेंजेस के चलते भी जो मानसून का अराइवल है या जो मानसून का डिपार्चर है ये डिले हो सकता है। तो हो सकता है मानसून जल्दी आ जाए और जल्दी चला जाए, हो सकता है मानसून जल्दी आए लेट जाए, हो सकता है मानसून लेट आए और जल्दी चला जाए। अब ये रेन बियरिंग विंड्स के आगमन से पता चलेगा कि साउथ वेस्ट मानसून में जो हवाएं आती हैं, जैसे कि हमारा इंडिया है और इंडिया के वेस्टर्न कोर्ट्स पे साउथ वेस्ट मानसून आता है। साउथ वेस्ट मानसून की विंड्स कब आएंगी और कब वापस जाएंगी ये पता करने के लिए वेदर मॉडल्स को पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है, और यही सबसे बड़ा चैलेंज है वेदर प्रेडिक्शन का, और यही सबसे बड़ा चैलेंज है agriculture प्रोडक्शन का। क्योंकि कॉटन जैसी क्रॉप्स, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, कॉटन की क्रॉप एक ऐसी क्रॉप है कि जब वो बढ़ रही होती है ना, जब वो उग रही होती है ना, उस समय पे ज्यादा बारिश नहीं होनी चाहिए। अगर ज्यादा बारिश हो गई तो वो क्रॉप डिस्ट्रॉय हो जाएगी। अब आपको पता है कि जो हमारा पेनिनसुलर रीजन है, ये वाला जो रीजन है, यहाँ पे ब्लैक कॉटन सॉइल मिलता है और इस ब्लैक कॉटन सॉइल पे कॉटन उगाया जाता है। अभी इस रीजन में अगर बिन मौसम बरसात हो गई तो भाई पूरी की पूरी कॉटन की क्रॉप तबाह हो जाएगी। और इस बात को 100% एफिशिएंसी के साथ प्रेडिक्ट कर पाना कि भैया बारिश कब होगी, ये ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है इंडिया में। यूएसए का जो वेदर प्रेडिक्शन सिस्टम है ना दोस्तों, यूएसए में वेदर ही ऐसा है कि उसको आप कुछ हद तक प्रेडिक्ट कर सकते हो। इंडिया का वेदर बहुत ही ज्यादा हैफाजर्ड है, बहुत ही ज्यादा आप कह सकते हो प्रोन टू चेंजेस है, पता ही नहीं चलेगा, एकदम से कोई इवेंट हो जाएगा और पानी बरस जाएगा, तो मालूम ही नहीं पड़ेगा कि भाई अरेबियन सी में कब एक ट्रॉपिकल डिप्रेशन बन गया और कब साइक्लोनिक कंडीशंस आ गई और कब पानी बरस जाए, कुछ नहीं पता है।
लेकिन फिर भी जो हमारी एजेंसीज हैं वो इन्वॉल्व हैं इस चीज को प्रॉपर तरीके से स्टडी करने में कि भैया कब पानी आएगा। तो सबसे पहली बात है कि मानसून कब आएगा। अभी मानसून बहुत सारी चीजों पे डिपेंड करता है, एक जगह पे टेम्परेचर पे, टेम्परेचर ज्यादा होगा तो वहां लोअर प्रेशर होगा, लोअर प्रेशर होगा तो मानसून को अपनी तरफ ज्यादा खींचेगा। तो एक जगह का टेम्परेचर, साउथ वेस्ट मानसून के विंड्स के आने का टाइम, इन सब चीजों को अगर आप वेदर फोरकास्ट से प्रिडिक्ट कर सकते हो तो ऑब्वियस सी बात है आप ज्यादा अच्छी प्लानिंग कर लोगे agriculture की। और agriculture में केवल क्रॉप्स उगाने की बात नहीं होती, लाइव स्टॉक के उगाने की भी बात होती है। तो क्रॉप्स किस पे डिपेंड करती हैं? तो टेम्परेचर पे, सनलाइट पे, रेनफॉल पे। लाइव स्टॉक यानी कि जो भेड़ बकरियां ये किस पे डिपेंड करेंगे? टेम्परेचर पे, पानी एडुकेट है कि नहीं है, खाना एडुकेट है कि नहीं है, इन सब चीजों पे डिपेंड करेंगे। ठीक है, तो किसी क्रॉप को इरिगेट करना है कि नहीं है, कब फर्टिलाइजर लगाना है, कब उसकी हार्वेस्टिंग करनी है, ये सब चीजें वेदर फोरकास्ट के साथ जुड़ी हुई हैं। और वेदर फोरकास्ट प्रॉपर नहीं है तो सारी की सारी चीजें गड़बड़ा जाएंगी। अब इंडिया में बात करते हैं कि कौन-कौन से इंस्टीट्यूट्स और ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व हैं वेदर फोरकास्टिंग में। एक जो सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन निकल के आता है, या one of the most important बोल दीजिए, वो है national centre for medium range weather forecasting. This is a very important centre. This has been a lead centre in India for all weather and climate model related research and operations. अगर बात की जाए रिसर्च की कि भैया मीडियम रेंज में वेदर किस तरीके से चेंज होगा, इसके लिए मॉडल्स डेवलप करना, क्लाइमेट्स की एनालिसिस करना, ये सब काम करता है NCMRWF। इस काम के चलते दोस्तों ये ऑर्गेनाइजेशन ज्यादा न्यूज में नहीं रहता है। आप देखोगे कि IMD बहुत ज्यादा न्यूज में रहता है। IMD news में इसलिए रहता है क्योंकि रियल टाइम में जो भी वेदर अलर्ट्स होते हैं वो ज्यादातर IMD इशू करता है। NCMRWF रियल टाइम में जो अलर्ट्स हैं वो थोड़ा कम इशू करता है, ये रिसर्च और ऑपरेशंस में ज्यादा इन्वॉल्व है। अब आप बात करो अगर मीडियम रेंज वेदर फोरकास्ट की, तो मीडियम रेंज वेदर फोरकास्ट को रियल टाइम में पैदा किया जाता है कहां पे? NCMRWF में। किसकी मदद से? Global data assimilation forecasting system की मदद से। और फिर इसको agriculture और दूसरे यूजर्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब साल दर साल जैसे जैसे टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो रही है, जैसे जैसे आईआईटी दिल्ली और आईआईटी मुंबई और आईआईएससी बेंगलोर कोई नई टेक्नोलॉजी लेके आते हैं, उस नई टेक्नोलॉजी को इस NCMRWF के सिस्टम में अपग्रेड किया जाता है। और ये जो GCM है इसको भी अपग्रेड किया जाता है। इसके लिए high power computer, super computers का इस्तेमाल होता है। GCM क्या है? एक जनरल सर्कुलेशन मॉडल है, एक तरीके का क्लाइमेट मॉडल है, मैथमेटिकल मॉडल है, जिससे कि ओशन के ऊपर और प्लेनेटरी एटमॉस्फेयर में वेदर चेंजेस किस प्रकार से होंगे इसके बारे में जानकारी दी जाती है। तब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन की, जो कि इंडिया मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट। ये एक एजेंसी है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर काम करता है। प्रिंसिपल एजेंसी है responsible for meteorological observation, weather forecasting and seismology. ये तीन काम करता है इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट। वैसे तो इसके हेडक्वार्टर्स दिल्ली में, बट इसके बहुत से ऑब्जर्वेशन स्टेशन हैं इंडिया में भी हैं और एंटार्क्टिका तक फैले हुए हैं। रीजनल ऑफिस मुंबई, कोलकाता, नागपुर और पुणे में। ठीक है, अगर आप वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की बात करो तो वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के छह रीजनल स्पेशलाइज्ड मीटरोलॉजिकल सेंटर्स हैं, जिसमें IMD एक है। तो IMD वर्ल्ड मीटरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन को भी बहुत इंपॉर्टेंट इनपुट्स प्रोवाइड करता है। काम क्या है इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट का? Forecasting, naming and distribution of warnings in for tropical cyclones in North Indian Ocean region, Malacca Strait में, बे ऑफ बंगाल में, अरेबियन सी में, पर्शियन गल्फ में। तो केवल इंडिया ही नहीं, हमारा जो इमीडिएट नेबरहुड है और इनफैक्ट एंटार्क्टिका तक फैले हुए हैं IMD के ऑब्जर्वेशन सेंटर्स। अगर इसके ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए तो ये हेड किया जाता है एक डायरेक्टर जनरल के साथ के थ्रू। इनका नाम है इस समय पे डॉक्टर मृत्युंजय मोहापात्रा। डॉक्टर मृत्युंजय मोहापात्रा का नाम अक्सर का न्यूज में आता रहता है। अगर मेरे इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के बहुत समय बाद आप इस वीडियो को देख रहे हो तो हो सकता है डॉक्टर मृत्युंजय मोहापात्रा को रिप्लेस करके कोई और बना दिया गया हो डायरेक्टर जनरल, तो आप रेगुलरली चेक करते रहिएगा। IMD के छह रीजनल मेट्रोपॉलिटन सेंटर्स हैं, सबको हेड करता है डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल। ये छह रीजनल मीटरोलॉजिकल सेंटर्स कहाँ पे हैं? मेट्रोपॉलिटन बोल दिया, सॉरी, मीटरोलॉजिकल सेंटर्स चेन्नई में, गुवाहाटी में, कोलकाता, मुंबई, नागपुर और न्यू दिल्ली। हर स्टेट कैपिटल में भी एक मीटरोलॉजिकल सेंटर है। कुछ और यूनिट्स भी एफिलिएटेड हैं इंडियन मीटरोलॉजिकल डिपार्टमेंट साथ, जैसे इसकी फोरकास्टिंग ऑफिसेज हैं, agro meteorological advisory service centres हैं, हाइड्रो मीटरोलॉजिकल ऑफिस है, फ्लड मीटरोलॉजिकल ऑफिस है, एरिया साइक्लोन वार्निंग सेंटर्स हैं, साइक्लोन वार्निंग सेंटर्स हैं। आप समझ सकते हो इसका काम क्या है। फ्लड मीटरोलॉजिकल ऑफिसेस किसी एक इलाके में अगर फ्लड आने वाले तो उसके बारे में पोटेंशियल वार्निंग देगा। एरिया साइक्लोन वार्निंग सिस्टम किसी जगह पे साइक्लोन आने वाले तो उसके बारे में वार्निंग देगा। तो ये इनके अलग अलग काम है। अलग अलग जगहों पे IMD के नेटवर्क्स हैं, चाहे सरफेस ऑब्जर्वेटरी हो, चाहे ग्लेशियल ऑब्जर्वेटरी हो, तो बर्फों के बीच एंटार्क्टिका में भी इसकी ऑब्जर्वेटरी है। अपर एयर स्टेशन है, ओजोन और रेडिएशन ऑब्जर्वेटरीज भी है। बहुत अलग अलग प्रकार के IMD के ऑपरेशन है दोस्तों। ओके, अभी IMD ने अलग अलग जगहों पे जो भी इंस्ट्रूमेंट सेट कर रखे हैं उसको रैपिड यानी कि इंडिया के जो वेदर सैटेलाइट डाटा है उसके साथ मैच करना, और फिर नेशनल मानसून मिशन, और उसके बाद ये जो सर्वे आई है NCAER यानी national council of applied economic survey, इसको मैं अगली वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। So thank you for watching this video friends, जल्द ही आपको अगली वीडियो मिल जाएगी। Have a great day.